Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, अगले कुछ टॉक ऑफ सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे rhinoplasty surgery, regarding the rhinoplasty surgery के जो बहुत सारे पहलू हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे क्या है सुंदर नाक की विशेषताएं। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की जानकारी आपको समय-समय पे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, एक सुंदर नाक कैसा होता है, हर आदमी की चाहत होती है, हर आदमी अपने फेस पे जो है वो एक सुंदर नाक चाहता है। बट उस सुंदर नाक की क्या विशेषताएं हैं, how we know that my nose is so beautiful. So दोस्तों, कुछ पैरामीटर्स हैं जो गॉड ने हमारे नोज़ के बनाए हैं। दोस्तों, नोज़ हमारे चेहरे का सेंट्रल पार्ट होता है। सो दोस्तों, आज हम जानेंगे एक सुंदर नोज़ के क्या पैरामीटर्स हैं। दोस्तों, नोज़ का जो है, नोज़ का जो लेंथ है, नोज़ का जो हाइट है, नोज़ का जो विड्थ है, वो एक फेस के हिसाब से कितनी होना चाहिए। दोस्तों, आइडियली जो नोज़, एक सुंदर नोज़ के लिए नोज़ की जो लेंथ है, सबसे पहले हम जानेंगे लेंथ क्या है। दोस्तों, नोज़ की जो ये लेंथ है, जो हमारा रेडिक्स है और जो हमारा टिप है, रेडिक्स मतलब जो अपना फोरहेड, हमारा जो नोज़ का ये जो जंक्शन है जिसको हम रेडिक्स बोलते हैं, और यहाँ से लेके नोज़ का जो ये आगे जो टिप है वहाँ की जो लेंथ है वो आइडियली दोस्तों जो हम अगर जो हमारा नीचे का फेस है, यानी हमारी जो हाइट ऑफ जो चिन है उसके इक्वलेंट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है वो हो, होना चाहिए। अ, अगर हम ये बात करते हैं तो ये जो लेंथ है नोज़ की वो तीन से चार सेंटीमीटर एक नॉर्मल होनी चाहिए। दूसरा है दोस्तों हाइट ऑफ द नोज। दोस्तों, हाइट ऑफ द नोज और दूसरा जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में बोलते हैं projection of the nose, that means कि नोज जो है हमारे चेहरे से कितना उठा हुआ है, दैट इज द प्रोजेक्शन और height of the nose. Ideally दोस्तों, जो हमारी जो लेंथ है उस लेंथ का करीब करीब point sixty percent, sixty two sixty five percent जो है वो हमारी प्रोजेक्शन होना चाहिए। यानी ये मान के चलिए कि जो हमारा हाइट, जो हमारा लेंथ है नोज का, उसके आधे से थोड़ा सा ज़्यादा जो है हमारा जो है वो आइडियली नोज का प्रोजेक्शन होना चाहिए। दोस्तों, थर्ड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है नोज के विड्थ, नोज की चौड़ाई कितनी होनी चाहिए। दोस्तों, आइडियली जो हमारी ये नोज की जो चौड़ाई है वो हमारी जो ये नोज की जो हमारी ये जो बेस है, नोज का हमारा जो बेस है उस बेस का टू थर्ड होना चाहिए, अराउंड अराउंड एटी परसेंट होना चाहिए। तो वो है एक नॉर्मल जो है वो नोज जो है वो उसके अंतर्गत जो आता है।
इसके अलावा जो लंबाई नोज की जो ऊंचाई, लंबाई जो नोज का जो है विड्थ, और इसके अलावा जो फोर्थ इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, नोज का जो ये नोज के ऊपर जो डोर्सम है यानी नोज का जो अपर पार्ट है दोस्तों, आइडियली अगर हम यहाँ रेडिक्स और एक टिप से अगर एक नोज पे एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो जो नोज है वो उसका बिल्कुल उसके नीचे जो है वो रन करना चाहिए। अगर उससे ऊपर उठा हुआ है या उससे बहुत ज़्यादा है तो वो नोज़ एबनॉर्मल है, वो नोज़ का जो डोर्सम है वो एबनॉर्मल है। दोस्तों इसके अलावा जो नोज़ का जो हमारा ये जो हमारा लिप और जो हमारा नोज़ का जो ये पार्ट है, जो हमारा टिप है, उसके बीच में एक एंगल है जिसको हम Nasolabial angle बोलते हैं। दोस्तों आइडियली एक सुंदर नोज़ के लिए एक female में ये जो एंगल है ये 90 टू 95 डिग्री होना चाहिए। For a male patient 95 to 100 और 105 होना चाहिए। इससे मोर और लेस अगर है तो वो एबनॉर्मल नोज होता है। सो, दोस्तों ये है फोर्थ पॉइंट जो नोज का जो Nasolabial angle है। दोस्तों इसके अलावा जो फिफ्थ एक इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, नोज की जो टिप है, हमारा इस टिप की जो है विड्थ कितनी होनी चाहिए। दोस्तों नोज की जो हमारे टिप की जो है ये विड्थ है, जो हमारा ये लिप है, लिप के बीच में ये जो डिप्रेशन है जिसको हम Philtrum बोलते हैं, आइडियली ग्रोसली इसकी जो है विड्थ जो है इसके इक्विवेलेंट होनी चाहिए। सो, ये बेसिकली जो है एक आइडियली जो टिप, और आइडियली जो टिप है हमारा वो ट्रायंगुलर होना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा जो नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट थिंग है हमारा ये जो यहाँ का ये जो नथुने के बीच का जो एला के बीच का जो विड्थ है वो कितनी होनी चाहिए। ये आइडियली हमारा जो, जो हमारी आँख के जो बीच के पॉइंट है जिसको हम मीडियल कैंथस कहते हैं, तो ये मीडियल कैंथस और ये दोनों बराबर होने चाहिए। सो दोस्तों ये हमारा एक सुंदर नाक, हमारा जो रेस्ट ऑफ जो हमारे फेस की जो चीज़ें हैं उनसे एक रेशियो में जो है वो मैच करना चाहिए। और अगर हम बात करते हैं तो ओवरऑल हमारा नोज है वो जितने भी बाहर की ये और चीज़ें हैं जिन जिससे ये मैच करना चाहिए उन्हीं के अनुरूप होना चाहिए, जिसमें लेंथ हो गई, नोज का प्रोजेक्शन और हाइट हो गया, नोज का विड्थ हो गया, हमारे टिप की विड्थ हो गई, हमारे एला बेस की विड्थ हो गई, हमारे जो बोनी पार्ट है इसकी विड्थ हो गई। ये नॉर्मल दोस्तों एक नोज की जो है वो पैरामीटर्स हैं। सो दोस्तों ये है एक आइडियली सुंदर जो नोज है उसकी जो है आइडियल पैरामीटर्स हैं। सो I hope दोस्तों this information is useful for you. You can share this information to your family and friends. And दोस्तों जो नई जो नेक्स्ट जो टॉक ऑफ सीरीज है राइनोप्लास्टी की, उसमें हम जानेंगे जो एबनॉर्मल नोज है उसमें क्या जो है वो इनसे जो है अलग होता है। दोस्तों इसके अलावा राइनोप्लास्टी से रिगार्डिंग आपका कोई भी कमेंट हो वो आप मेरे को जो है कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। I definitely reply for that. Thank you.